dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। भारत में पंचायतों की परंपरा अत्यंत प्राचीन रही है। विराम। भारतीय इतिहास के हर दौर में पंचायतों का अस्तित्व रहा है। विराम। पंचायतें संवाद कोमा सहमति कोमा सहयोग कोमा सहभाग और सहकार जैसे पांच तत्वों पर आधारित जीवन शैली का प्रतिनिधित्व करती हैं। विराम। आजाद भारत की संविधान सभा में गांधीवाद की बातें तो बहुत हुई कोमा पर उन्हें पूरे मन से स्वीकार नहीं किया गया था। विराम। जिस गांधीवाद में पंचायतों को सच्चा लोकतंत्र और स्वतंत्रता का प्रारंभिक बिंदु माना गया कोमा उसी को संसाधनों और समयाभाव के बहाने नीति निर्देशक तत्वों के अधीन राज्य सरकारों की विवेक पर छोड़ दिया गया। विराम। तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के जरिए पंचायतों को संवैधानिक स्थिति और सुरक्षा प्रदान की गई थी। विराम। इस संशोधन विधेयक का आधार 1988 में गठित वी एन गाडगिल समिति की अनुशंसाएं थी। विराम। लेकिन इसके बावजूद पंचायतें संतोषजनक परिणाम नहीं दे पाई है। विराम। पंचायतों की पहली बड़ी समस्या उनकी खुली बैठक का न होना है। विराम। सही तरीका तो यह है कि हर बार गांव की पूरी बैठक होनी चाहिए और जो भी फैसला हो वे खुली बैठक में किए जाएं। विराम। प्रधान कोमा सचिव का यह कहना कि बैठक के लिए कोरम पूरा नहीं हो पा रहा है। विराम। जिसे सिरे से एक गलत बात है क्योंकि ग्रामीण तो गांवों में ही रहते हैं। विराम। तब उनकी सभा में उपस्थित न होने की बात समझ से परे है। विराम। वास्तविकता यह है कि लोगों की सूचना ही नहीं दी जाती कि पदाधिकारी अपने अनुकूल फैसले कर सकें। विराम। जाहिर है कोमा ऐसा प्रशासन की सह के बिना संभव नहीं होता। विराम। इसके लिए उचित उपाय हैं कि बैठक से पूर्व मोबाइल या अन्य संचार माध्यमों से इस बारे में सूचना का प्रसारण अनिवार्य कर देना चाहिए। विराम। साथ ही आवश्यक हो तो इन सभाओं का वीडियो भी बनाकर सरकार बनवा सकती है।
विराम। पैरा चेंज। दूसरा जरूरी तथ्य यह है कि आज भी पंचायतों का सुधार राज्य सरकारों की प्राथमिकता सूची में नहीं है। विराम। 1977 में गठित अशोक मेहता समिति ने सुझाव दिया था कि राज्य सरकारों को पंचायती राज संस्थाओं का अतिक्रमण नहीं करना चाहिए। विराम। लेकिन राज्यों को लगता है कि पंचायतों का सुचारू विकास उनके अधिकार क्षेत्र में कटौती कर सकता है। विराम। पंचायतों को नियंत्रित करने का सबसे बड़ा माध्यम राज्य सरकारों के कर्मचारी ही करते हैं। विराम। ग्राम स्तर पर सरकारों ने प्राथमिक शिक्षक कोमा पंचायत सचिव कोमा सफाई कर्मी comma tubewell operator comma anganwadi comma आशा बहू जैसे कर्मचारी नियुक्त कर रखे हैं। विराम। लेकिन ये खुद को ग्रामीण जनता के प्रति जवाबदेह नहीं मानते। विराम। अधिकांश नवनिर्वाचित प्रधानों की यही शिकायत रहती है। विराम कि वे कोई भी अच्छा काम करना चाहें तो पंचायत सचिव उसमें बाधा पैदा करते हैं। विराम। एक पंचायत सचिव के पास दो से तीन गांवों तक का प्रभार होता है। विराम। इससे पंचायतों में भ्रष्टाचार भी पनपता है। विराम। भारत में संवैधानिक रूप से तीन सरकारों को मान्यता प्राप्त है, केंद्र सरकार कोमा राज्य सरकार और पंचायत। विराम। जब केंद्र और राज्य सरकारों की अपने कर्मचारी का संवर्ग है तो ग्रामीण सेवाओं के लिए भी एक अलग संवर्ग बनना चाहिए। विराम। ऐसा सेवा वर्ग जो ग्राम स्तर पर ही कार्य करने को विशेषीकृत हो कोमा किंतु साथ ही इनकी नियुक्ति स्थानीय आबादी से ही होनी चाहिए। विराम। आखिर ग्रामीण सेवा संवर्ग के लिए स्थानीय लोगों के चुनाव में क्या समस्या आती है? विराम। ग्रामीण केडर का चुनाव भले ही राज्य कोमा जिला या क्षेत्र पर हो, लेकिन ये कर्मचारी गांव में ही रहेंगे और इनकी आसानी से उपलब्धता सुनिश्चित होगी। विराम। ये सेवा संवर्ग अपने गांवों के लिए विश्वसनीय साबित होगा। विराम। इनकी निगरानी का कार्य सरकारी एजेंसी कोमा कोई तीसरा या पक्ष या नागरिक समाज कर सकता है। विराम। वंचित समूहों की भागीदारी कोमा जवाबदेही कोमा पारदर्शिता एवं सूचिता के संदर्भ में ग्राम सभाओं का सशक्तिकरण एक सशक्त हथियार है। विराम।
किंतु आज तक कई राज्यों ने अपने यहाँ ग्राम सभा के अधिकारों को स्पष्ट ही नहीं किया है। विराम। कई राज्यों में पंचायतों की स्थिति मातहत निकाय की है, कोमा इसलिए ग्राम प्रधानों को कोष और अन्य तकनीकी अनुमोदन के लिए प्रखंड कार्यालयों में चक्कर काटते नियमित रूप से देखा जा सकता है। विराम। पंचायतों की बड़ी समस्या नौकरशाही भी है, जो ग्रामीण स्तर की समस्याओं को हेय दृष्टि से देखती है और उसके प्रति उपेक्षा भरा रवैया अपनाती है। विराम। योजना आयोग ने उन्नीस सौ पिचासी में जीवी के राव समिति बनाई थी। विराम। इस समिति का निष्कर्ष था कि विकास प्रक्रिया दफ्तरशाही युक्त होकर पंचायत राज से विच्छेदित हो गई है और नौकरशाही की इस प्रक्रिया के कारण पंचायती संस्थाएँ कमजोर हो गई हैं। विराम। एक तो अशिक्षा और जागरूकता की कमी के कारण ग्रामीण समाज पहले से अपने अधिकारों के प्रति जागरूक नहीं है। विराम। ऊपर से नौकरशाही का सहयोग व अहंकारपूर्ण रवैया उनके और जनता के बीच दूरियाँ और अविश्वास बढ़ाता है। विराम। जो सहयोगी लोकतंत्र के लिए घातक है। पैराचेंज। सवाल पंचायतों को वास्तविक न्यायिक शक्तियाँ प्रदान करने का है। विराम। सन उन्नीस सौ छियासी में गठित एल एम सिंघवी समिति ने गाँव समूहों के लिए न्याय पंचायतों की स्थापना की सिफारिश थी, कोमा विराम। तमाम न्यायविद भी ये मानते रहे हैं कि आमतौर पर 10-20 साल मुकदमा लड़ने और 10-20 लाख रुपए खर्च करने के बाद भी न्यायालय जो अंतिम फैसले करते हैं उससे दुश्मनी खत्म नहीं होती, कोमा बल्कि पीढ़ियों तक चलती है। विराम। लेकिन पंचायतों से जो फैसले होते हैं और लोग एक दूसरे के गले मिलकर इसे स्वीकार करते हैं, कोमा इससे शत्रुता हमेशा के लिए समाप्त हो जाती है। विराम। इससे लोगों के धन की बचत होती है और न्यायालय एवं पुलिस प्रशासन के समय व ऊर्जा की बचत होती है। विराम। साथ ही गाँव की समरसता भी बनी रहती है। विराम। पंचायतों की एक बड़ी समस्या वित्तीय संसाधनों के प्रयोग की अनिच्छा से जुड़ी है। विराम।
निसंदेह पंचायतों के पास सीमित वित्तीय अधिकार है कॉमा किंतु उन्हें महत्वपूर्ण शक्ति के रूप में बाजार कॉमा मेलों कॉमा अन्य उपलब्ध सेवाओं जैसे सार्वजनिक शौचालयों के लिए कर संग्रहण की शक्ति के साथ ही संपत्ति पर भी कर लगाने का अधिकार प्राप्त है विराम। लेकिन असलियत यह है कि बहुत कम पंचायतें अपने इन वित्तीय अधिकारों का प्रयोग कर पाती हैं विराम। असल में पंचायत प्रतिनिधियों के लिए अपने समाज के लोगों से कर वसूलना कठिन काम होता है विराम। इससे उनके निजी संबंधों के प्रभावित होने की आशंका रहती है विराम। अतः पंचायतें एक आसान विकल्प का चुनाव करते हुए ऐसे कराधान से बचती हैं जिसका दुष्परिणाम उनके वित्तीय स्रोतों के सिकुड़ने के रूप में सामने आता रहता है। समाप्त।